हाय फ्रेंड्स, एक नए शानदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। शिबा टोकन काफ़ी सवाल यार आप लोगों की तरफ से पूछे जाते हैं, जिसमें पूछा जाता है शिबा टोकन का प्राइस प्रेडिक्शन कि कहाँ तक शिबा इनु जा सकता है। देखिए यार, शिबा इनु की कोई लिमिट नहीं है। मैं क्लियर कर दूं, इस वीडियो में फाड़ के आपको बातें बताने वाला हूं। भले ही आप लोगों को मजाक बात लगे, भले ही आप लोग बहुत सारे सेटिस्फाई ना हो, लेकिन रियलिटी यही है कि 2021 का बुल रन मैंने देखा है। मुझे कमेंट्स करना 2021 का बुल रन किस किस बंदे ने देखा है शिबा इनु का और बिटकॉइन का और पूरे क्रिप्टो मार्केट का। जिन लोगों ने 2021 का बुल रन देखा है ना, वो लोग यहाँ पर कह सकते हैं कि शिबा इनु एक डॉलर से दस डॉलर जा सकता है इस बुल रन में, और उसके लिए कोई बड़ी भारी बात नहीं है यार, क्योंकि जिसने बुल रन देखा है ना वो जानता है कि यार बुल रन में किसी ने सोचा भी नहीं होगा, वहाँ तक चीज़ें चीज़ें हो सकती है, वहाँ तक हद हो सकती है। सॉरी यार, बीच में एक फ़ोन आ गया था, तो मैं कह रहा था कि बुल रन में वो होगा जिसने कभी सोचा भी नहीं होगा। रियलिटी यही है। देखिए, शिबा इनु एक ऐसा टोकन है जो बुल रन का भरपूर फ़ायदा उठाता है। आपने देखा होगा 2021 में भी बुल रन का सबसे बड़ा जो फ़ायदा उठाया था ना, वो शिबा इनु और डोज कॉइन ने उठाया था। डोज कॉइन तो चलो elon musk की कृपा से अचानक से इंक्रीज हो गया था, लेकिन शिबा इनु के ऊपर किसी का हाथ नहीं था। elon musk का इतना भी बड़ा हाथ नहीं था जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद शिबा इनु अपने खुद के दम पर बड़ा था और खुद के दम पे अचानक से लाखों परसेंट का रिटर्न इसने निकाल के दिया था। और ये अछूता नहीं है कि शिबा इनु में वापस वो दिन नहीं आ सकते हैं। और आज भी अगर आप देखेंगे तो कम्युनिटी, आप हो भले, अगर आप स्वयं भी यार मानते हो कि यार शिबा इनु में बुल रन की शुरुआत कभी भी हो सकती, कभी भी बुल रन आ सकता है, मैं भी मानता हूँ ये, और हर कोई शिबा कम्युनिटी, शिबा आर्मी का हर बंदा मानता है। कभी भी किसी भी टोकन के पीछे आर्मी नहीं लगा है, लेकिन शिबा आर्मी एक लगा है और शिबा इन्वेस्टर के पीछे ही आर्मी लगा है। इसके पीछे बहुत बड़ी एक रोल है। इसके पीछे वजह क्या है? आर्मी। आर्मी मतलब डिसिप्लिन, डिसिप्लिन और आर्मी मतलब कि इसके लिए पागल एक तरीके से, इसके लिए कुछ भी करने को तैयार, और सबसे ज़्यादा यूज़र इसी में। अगर आज की कंडीशन में देखें तो शिबा आर्मी इस टाइप से पागल है शिबा इनु को लेकर कि यार वो कुछ भी करने के लिए तैयार है। तो किसी अन्य टोकन में ये पागलपन आपको देखने को नहीं मिलता, अकेले शिबा इनु में ये पागलपन देखने को मिलता है। और आज मैं आपको बता दूं, शिबा टीम इसको भली भांति जानती है। अगर आज की कंडीशन में देखें तो इंडिया में सबसे ज़्यादा शिबा यूज़र है। एक रिपोर्ट के अनुसार पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा शिबा यूज़र ट्रेड करने वाले इंडिया में है शिबा को। तो कहीं ना कहीं इसको, इसके पीछे जो पागलपन है ना, वही इसको बुल रन की शुरुआत इसके लिए करवा सकता है।
आज की कंडीशन में देखें तो शिबा टीम काफ़ी इस चीज़ को भली भांति जानती है और इसीलिए वो मल्टीपल चीज़ें एक साथ शिबा के साथ लाई है, जैसे लाइक शिबा स्वैप हो गया, शिबा प्ले टू अर्न हो गया, इसके अलावा शिबा मेटा में कदम रख रहा है, इसके अलावा खुद का एनएफटी यहाँ पर कलेक्शन खुद का आ चुका है, सिबे जो सिबेरियम है एल टू ब्लॉकचेन उसमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिली है। 300 जो ग्रोथ है, 300 मिलियन का टोटल ट्रांजैक्शन है वो इसने पूरा करा है। टॉप फाइव बड़ी बड़ी ब्लॉकचेन की तैयारी में लगा हुआ है सिबेरियम। तो चीज़ें अपने आप में बहुत बड़ी घटित हो रही है और ये दिन दूर नहीं जब शिबा बुल रन की शुरुआत यहाँ से करेगा। बुल रन की शुरुआत करने के लिए कोई सा एक मेन आधार चाहिए, एक मेन बेस तैयार होना चाहिए। आपको मैं शिबा टोकन में दो बेस बड़े-बड़े बताऊंगा जिससे कि बुल रन की शुरुआत कभी भी हो सकती है। एक बड़ा बेस है सबसे बड़ा बिटकॉइन का स्पॉट ईटीएफ, ठीक है, US securities of exchange commission की तरफ से जो 11 कंपनियों को ईटीएफ का अप्रूवल दिया है वो एक बड़ा मेजर रोल प्ले करने वाला है, एक बड़ा फैक्टर रहेगा साबित, जहां पर बिटकॉइन का यूएस से सीधे डायरेक्ट यूएस का ईटीएफ के माध्यम से पैसा आएगा और कभी भी बिटकॉइन अपना बुल रन शुरू कर सकता है। तो और ये शुरुआत 2024 में ही होना है कभी भी। तो 2024 में जब बिटकॉइन का अपना बुल रन शुरू होगा ना, तो जितने भी अल्ट कॉइन है शिबा और अन्य सब सवार हो जाएंगे इस रेस में, वो तेज़ी से यहाँ पर जो है एक इसके पीछे पीछे दौड़ेंगे। तो बिटकॉइन एक बड़ा बुल रन की शुरुआत यहाँ से करेगा। स्पॉट ईटीएफ यहाँ पर हो चुकी है, हो सकता है हाल्विंग का वेट यहाँ पर किया जा रहा हो, तो हो सकता है ऐसा हो कि हाल्विंग के बाद यहाँ पर जो बुल रन है उसकी शुरुआत हो, हो होना कुछ भी है, क्योंकि अगर आप देखेंगे बिटकॉइन अगर आप जनवरी निकलने की तैयारी में अगर हो गया है और अगर फरवरी आता है तो फरवरी एक मंथ मार्च बचेगा केवल, जहां पर बुल रन की शुरुआत हो सकती है, क्योंकि मार्च में कभी भी बुल रन की शुरुआत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि अप्रैल में आप देखोगे हाल्विंग आना है और हाल्विंग के लिए मात्र 93 डेज बचे, मतलब 3 महीने का समय बचा है, तो उसमें तो ऑब्वियसली प्राइस गिरना है। उससे पहले हाल्विंग के बाद प्राइस बढ़ेगी, लेकिन उससे पहले प्राइस गिरेगी, क्योंकि जितने भी माइनिंग वाले लोग हैं वो जितना चाहेंगे कि हाल्विंग से पहले जितनी माइनिंग हो सके कर ले, और जितनी माइनिंग होगी उतनी ही यहाँ पर सप्लाई बढ़ेगी, और सप्लाई बढ़ेगी तो ऑब्वियसली यार बिटकॉइन की डिमांड कम होगी, सप्लाई है ज़्यादा मार्केट में आने से, तो ऑब्वियसली हाल्विंग के बाद ही चीज़ें यहाँ से सुधर सकती है। और हाल्विंग के बाद होगा क्या कि माइनिंग एक तरीके से ना के बराबर हो जाएगी या आधी हो जाएगी। जो लोग अभी माइनिंग हाल्विंग से पहले जितनी भी माइनिंग कर रहे हैं दिन रात, वो लोग उधर थक जाएंगे, वो आराम करेंगे रेस्ट, और उसके बाद जो लोग हाल्विंग वहाँ करने की इच्छा जाहिर करेंगे उनको पता है रिवॉर्ड आधा हो गया है, तो बोले कोई मतलब नहीं है यार, इतना पैसा मिलेगा नहीं है। यहाँ पर वो उस आधा जित जितनी मेहनत यहाँ पर करेंगे उससे डबल वहाँ करने पड़ेंगे हाल्विंग के बाद, तब जाके वो रिवॉर्ड उनको उस टाइम मिलेगा, तो वो यहाँ पर नेगेटिव मोड पर जाएंगे। तो दो फैक्टर काम करेंगे, तो इस कारण से हाल्विंग के बाद प्राइस बढ़ेगी क्योंकि डिमांड कम हो जाएगी। तो एक बड़ा रोज जो बुल रन है वहाँ से शुरू हो सकता है, क्योंकि फरवरी अकेला महीना वो है, अगर बुल रन शुरुआत करेगा तो मार्च उसको ढीला कर देगा और फिर अप्रैल बुल रन की शुरुआत करेगा। तो बुल रन ऐसे नहीं चलता है, बुल रन चलता है एक साथ, एक ही दिशा में ऊपर की रेंज में चलता है, थोड़ी त्वरित उसमें डाउनफॉल आता है। तो कहने का मतलब फरवरी या फिर अप्रैल के बाद कभी भी बुल रन शुरुआत होगा और बिटकॉइन इस पे सवार होगा। अब बिटकॉइन के साथ दूसरा बड़ा फैक्टर काम करता है बुल रन के लिए, जो बेस तैयार कर रहा है वो है इसका खुद का एक तरीके से इकोसिस्टम। आज की कंडीशन में Shiba Inu के पास बड़ा इकोसिस्टम है। लाइक जैसे मैंने अभी बताया, खुद का इनका शिबा स्वैप है, खुद का इनका मेटा में कदम रख रहे हैं, खुद की इसकी यहाँ पर एनएफटी है, खुद का इनका एल टू शिबेरियम है, है ना, शिबेरियम एल टू। इसके अलावा खुद का इनका यार यहाँ पर अलग अलग टोकन है, लाइक बोन टोकन हो गया, लीश टोकन हो गया, और अभी खुद का एक और टोकन आ रहा है। तो ये एक कम्युनिटी है इनकी, एक इकोसिस्टम इसने बना रखा है, क्योंकि शिबेरियम का यूज़र और शिबा पर शिफ्ट हो गए, मेटा और प्ले टू अर्न वाले कॉन्सेप्ट वाले यूज़र फिर से शिबा पर शिफ्ट होंगे। इसके अलावा खुद की एक बर्निंग अलग से ये क्रिएट कर रहे हैं, बर्निंग लोग देखकर इस पर आकर्षित होंगे, टूट पड़ेंगे। लॉस, लीस और बोन टोकन के जो यूज़र है वो शिबा पर शिफ्ट होंगे। तो एक तरीके से इकोसिस्टम बना के रखा है, तो ये भी एक बेस का काम करेगा बुल रन में। तो ये सब चीज़ें अगर समग्र हम तरीके से देखें ना, तो एक बड़ा, एक बड़ा बुल रन की शुरुआत यहाँ से दे रहा है। 21 में कुछ भी नहीं था, आपको मैं बता दूं 21 के बुल रन में ऐसा कुछ भी नहीं था, उसके बावजूद बुल रन की शुरुआत हुई थी। और वो बुल रन की शुरुआत करी थी बिटकॉइन और नए यूज़र ने और इंडियन यूज़र ने खासकर। तो आप सोचिए, अब तो वो इंडियन यूज़र्स अभी से शिबा को कहीं ना कहीं, भले वो ट्रेड नहीं कर रहे बेचारे, भले होल्डिंग लेके बैठे या नहीं लेके बैठे, लेकिन शिबा को भूले नहीं है वो लोग, शिबा के बुल रन का वेट कर रहे हैं और सवार हो जाएंगे इसके ऊपर। तो वो लोग तो 21 का मैं कह रहा हूँ ना फिर से कि 21 का बुल रन जिसने देखा है ना, मैंने देखा है, इसलिए बोल रहा हूँ कि शिबा एक रुपये दस रुपये कहीं पर भी जा सकता है, उसके लिए कोई बड़ी भारी बात नहीं है। और बुल रन में वो होगा जो किसी ने भी सोचा नहीं होगा अभी तक, वो होगा बुल रन में। तो प्लीज़ वेट करिए, क्योंकि ये जो आपने देखा होगा इस प्राइस पर भी जो लोग ये व्हील्स वगैरह है, जो एक लाख से बड़े एक लाख डॉलर से बड़े ट्रांजेक्शन वाले व्हील्स है, ये लोग अब जाके एंट्री ले रहे हैं। और मिलियंस ट्रिलियंस में, चाहे वो रॉबिन हुड को देख लो या जस्टिस सन ट्रॉन के संस्थापक उनको देख लो, सब लोग इस टाइम एंट्री ले रहे हैं और हम भाग रहे हैं, हम डर रहे हैं। भैया डरने की बात नहीं है, मार्केट नीचे जा रहा है। वो शेर कहते हैं ना, शेर जब पीछे दो पैर पीछे जाता है तो इसका मतलब वो डर नहीं गया, वो आगे बढ़ने के लिए पीछे गया है।
तो हर अपडेट के लिए आपको चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा। हर बुल रन की शुरुआत से पहले मैं संकेत आपको बताऊंगा। आपका काम है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को शेयर कर देना उन लोगों तक जिन तक ये वीडियो पहुंचना चाहिए। एक्चुअल में आप लोग सब जानते हो किस तक ये वीडियो पहुंचाना है आपको, तो व्हाट्सअप के थ्रू, टेलीग्राम और इंस्टाग्राम।